पहाड़ों पर इतनी बर्फ कौन लाया? और क्या आपको पता है कि पृथ्वी पर कब और किस चीज की सबसे तेज आवाज गूंजी थी? और क्या होगा अगर एटमॉस्फेयर में 21% ऑक्सीजन को बढ़ाकर 100% कर दिया जाए? ऐसी दिमाग को चकरा देने वाले रैंडम एंड interesting facts को जानने के लिए ट्रेमेंडस फैक्ट सीरीज का ये एपिसोड लास्ट तक जरूर देखिएगा।
Fact number 25.
दोस्तों, अभी मेरे दिमाग में क्या चल रहा है क्या आप बता सकते हैं? नहीं ना। लेकिन क्या आपको पता है कि साइंटिस्ट ने अभी हाल ही में एक ऐसा अमेजिंग गैजेट भी बनाया है जो ना सिर्फ आपके दिमाग की बातों को समझता है बल्कि बिना बोले आपके ब्रेन तक उन क्वेश्चंस के आंसर भी पहुंचा देता है। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन पर आपको जो डिवाइस दिख रही है उसका नाम ऑल्टर एगो है, जिसको कुछ इस तरीके से कान और माउथ के नीचे पहना जाता है और उसी के साथ ही ये आपके पूरे ही ब्रेन को रीड करना शुरू कर देती है। आप इसकी मदद से बिना टच करे अपने स्मार्टफोन, स्मार्ट टीवी और दूसरे गैजेट्स को कुछ इस तरीके से यूज कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों, इसकी मदद से आप बिना बोले कोई भी क्वेश्चन सिर्फ अपने दिमाग में ही सोचकर इससे पूछ सकते हैं, जिसका जवाब ये बोन कंडक्शन टेक्नोलॉजी का यूज करते हुए बिना बोले वेव्स के जरिए आपके मिडिल ईयर तक पहुंचा देती है, जहां पर आपका मिडिल ईयर दोबारा से ही इन साउंड वेव को आवाज में कन्वर्ट कर देता है। तो ये टेक्नोलॉजी अपने आप में अमेजिंग जरूर है।
Fact number 24.
दोस्तों, आपने इस दुनिया में बेहद ही महंगे और स्टाइलिश हेलमेट्स तो जरूर देखे होंगे, लेकिन आज मैं पहली बार आपको एक ऐसा हेलमेट दिखाने वाला हूं जिसको पहनने के बाद आपको आयरन मैन की फीलिंग जरूर आ जाएगी। दोस्तों, इस हेलमेट का नाम आई राइडर है, जिसको कि एक अमेरिकन कंपनी आई लाइट्स के द्वारा बनाया गया है। अमेजिंग बात यह दोस्तों कि इस हेलमेट में इस तरीके का एक पोर्टेबल प्रोजेक्टर भी दिया गया है, जिसको आप अपने स्मार्टफोन से कनेक्ट कर सकते हैं और इसके बाद आपको नेविगेशन, म्यूजिक कॉल कुछ इस तरीके से आपकी आंखों के सामने ही हेलमेट के ग्लास पर दिखने लगती है। साथ ही दोस्तों, इसमें बेहद ही एडवांस साउंड कनेक्टिविटी डिवाइस को भी लगाया गया है, जिसके थ्रू आप हाई क्वालिटी म्यूजिक को हेलमेट के अंदर ही सुन सकते हैं। दरअसल दोस्तों, कंपनी ने इसको फाइटर प्लेन पायलट के हेलमेट से इंस्पायर होकर बनाया है। कंपनी का दावा है कि क्योंकि राइडर को सारी इंफॉर्मेशन कुछ इस तरीके से उसके हेलमेट के गिलास पर ही दिख जाती है, तो उसका ड्राइव करते समय डिस्ट्रैक्शन लेवल काफी कम होता है। तो कंपनी का यह दावा है दोस्तों कि इन फ्यूचर इस तरीके के हेलमेट से दुर्घटनाओं के भी स्तर को कम किया जा सकता है।
Fact number 23.
दोस्तों, आपने इस दुनिया में बेहद ही अमेजिंग स्कूटर्स तो जरूर देखे होंगे, लेकिन क्या आपने कोई ऐसा स्कूटर देखा है जो सड़क पर नहीं बल्कि पानी के अंदर चलता है? दोस्तों, इन अमेजिंग स्कूटर्स को सबमरीन स्कूटर्स के नाम से जाना जाता है, जिसको कि हवाई, होनोलुलु और बोरा बोरा में अंडर वाटर एडवेंचर के तहत रेंट पर दिया जाता है। दोस्तों, इसमें सबमरीन के जैसा एक छोटा इंजन भी यूज किया जाता है और ऑक्सीजन के लिए इसमें एक छोटे सिलेंडर को भी दिया गया है। और आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि आप इन स्कूटर्स को एक बार में पानी के नीचे 2 से 3 घंटे तक कुछ इस तरीके से राइड कर सकते हैं। क्या इस fact से पहले आपने इन सबमरीन स्कूटर्स को कहीं पर भी देखा था? कमेंट करके जरूर बताइएगा।
Fact number 22.
क्या आपको पता है कि इस पृथ्वी पर मौजूद कुछ रेयर एनिमल्स में से हाइना एक ऐसा एनिमल है जो कि हंस सकता है और हाइना की इस हंसी को जियोलॉजिस्ट के द्वारा गिगलीज के नाम से जाना जाता है। बेसिकली कहा जाता है दोस्तों कि हाइना जब भी डरा हुआ होता है या किसी का भी पीछा कर रहा होता है या किसी पर अटैक करने वाला होता है तो उस सिचुएशन में ये बेहद ही अजीब सी हंसी की साउंड को निकालता है, जिसको यूजुअली 13 किलोमीटर दूर तक भी सुना जा सकता है। अब ऑब्वियस सी बात है, अगर मैं आपके लिए fact लेकर आया हूं तो मैं आपको हाइना की वो amazing हंसी भी जरूर सुनाऊंगा। तो चलिए सुनते हैं हाइना की वो amazing हंसी।
Fact number 21.
दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं कि एटमॉस्फेयर में 78% नाइट्रोजन, 21% ऑक्सीजन और रेस्ट 1% में बाकी की गैसेस जैसे कि carbon dioxide and methane available होती हैं। अब दोस्तों अगर एटमॉस्फेयर में 21% ऑक्सीजन को बढ़ाकर 100% कर दिया जाए तो कुछ लोगों को यह लगेगा कि यह चीज हम इंसानों के लिए किसी वरदान से कम नहीं होगी। लेकिन क्या आपको पता है कि अगर एटमॉस्फेयर में 100% ऑक्सीजन हो गई तो उससे ज्यादा खतरे की बात हम इंसानों के लिए और कुछ भी नहीं हो सकती। दरअसल दोस्तों एक सर्वे में यह बात बिल्कुल क्लियर हो चुकी है कि हमारे लंग्स में एक थैली होती है जिसको कि एल्वेलॉय के नाम से जाना जाता है, जो कि ब्लड वेसल से घिरी हुई होती है। एल्वेलॉय और कैपिलरीज के बीच में एल्वोलार होता है जो हवा में मौजूद सारी ही गैसेस को हमारे खून तक पहुंचाने का काम करता है और इसके बाद कुछ बॉडी रिएक्शन के साथ वो गैसें कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाती हैं। अब दोस्तों अगर हमारी बॉडी 100% प्योर ऑक्सीजन को इनहेल करने लगे तो उस कंडीशन में ऑक्सीजन की सप्लाई और प्रेशर हमारी बॉडी में बढ़ जाएगी, जिसकी वजह से हमारे शरीर से कार्बन डाइऑक्साइड भी बहुत जल्दी जल्दी डिस्चार्ज होगी। ब्रीथिंग प्रोसेस की स्पीड बढ़ने की वजह से दोस्तों हमारी ब्लड वेसल्स हमारे दूसरे शरीर के अंगों को बचाने के लिए सिकुड़ने लगेंगी, जिसकी वजह से हमारे ब्रेन तक सही मात्रा में ऑक्सीजन और ब्लड नहीं पहुंच पाएगा। सर्वे में आगे यह बताया गया दोस्तों कि इस तरीके से महज 15 घंटों तक अगर किसी भी इंसान को 100% प्योर ऑक्सीजन दी जाएगी तो उसकी मृत्यु भी हो सकती है। तो शुक्र मनाइए कि हमारे एटमॉस्फेयर में केवल 21% ही ऑक्सीजन मौजूद है।
Fact number 20.
जैसा कि हम सभी जानते हैं कि सर्फिंग का असली मजा तभी आता है जब समुद्र में ऊंची-ऊंची लहरें बनती हैं, और यही कारण है दोस्तों जिसकी वजह से आप किन्हीं भी छोटी-मोटी नदियों या फिर जिनमें लहरें नहीं बनती हैं उनमें चाहकर भी सर्फिंग नहीं कर सकते। लेकिन क्या आपको पता है कि इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हुए अभी हाल ही में चेक रिपब्लिक के इंजीनियर्स ने इस पूरी दुनिया का सबसे पहला हाइड्रोफॉइल सर्फिंग बोर्ड बनाकर तैयार किया है। दरअसल दोस्तों इस बोर्ड में एक बेहद ही पावरफुल हाइड्रोलिक्स का यूज किया गया है, जिसकी वजह से यह पानी की सतह से कुछ इस तरीके से ऊपर रहता है। साथ ही दोस्तों सर्फिंग के एक्सपीरियंस को और ज्यादा रियलिस्टिक बनाने के लिए इसमें हाइड्रोलिक्स की पावर को कुछ ऐसा रखा जाता है दोस्तों जिसकी वजह से आपको सर्फिंग करते समय ठीक वैसे ही वाटर वेव शॉक्स लगते हैं कि मानो आप समुद्र में सर्फिंग कर रहे हो।
Fact number 19.
मिलिए इस दुनिया के अभी तक के सबसे ज्यादा एडवांस शूज डिजिट शूज से। दोस्तों आप इन शूज को ब्लूटूथ के जरिए अपने स्मार्टफोन से कनेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद ये शूज सिर्फ एक टच से इस तरीके से अपने आप ही आपके पैरों के साइज का बन जाते हैं। उससे भी ज्यादा amazing बात यह दोस्तों कि इन शूज के अंदर बेहद ही एडवांस टेम्परेचर कंट्रोल सिस्टम को भी इंस्टॉल किया गया है, जिसकी सहायता से आप अपने स्मार्टफोन का यूज करते हुए इन शूज के अंदर के टेम्परेचर को बढ़ा और घटा सकते हैं। आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि इन शूज में 25 से ज्यादा ऐसे सेंसर्स को लगाया गया है जो पूरे ही दिन आपके पैरों के मूवमेंट की एक्टिविटी को रिकॉर्ड करके आपके फोन की स्क्रीन पर डिस्प्ले कर देते हैं। और इसी के साथ ही दोस्तों इन शूज को अभी तक पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा एडवांस शूज के नाम से भी जाना जाता है।
Fact number 18.
क्या आपने किसी भी इंसान के खून का कलर ग्रीन देखा है? या मैं यूं कहूं कि आपने आपके ही शरीर के खून का कलर ग्रीन देखा है? नहीं ना। लेकिन क्या आपको पता है कि आप इस चीज को बेहद ही आसानी से देख सकते हैं। दरअसल दोस्तों एक सर्वे में यह बात बिल्कुल क्लियर हुई कि अगर किसी भी इंसान को गहरे समुद्र में ले जाया जाता है और गहरे समुद्र में अगर उसको कोई भी चोट लगती है तो उस कंडीशन पे हमें हमारा खून रेड नहीं बल्कि ग्रीन दिखता है। दरअसल दोस्तों जैसे कि हम सभी जानते हैं कि हमें किसी भी चीज का वही कलर दिखता है जो वो चीज रिफ्लेक्ट करती है, और उसी की तर्ज पर क्या आपको पता है कि हमारा ब्लड बहुत बड़ी मात्रा में रेड कलर को रिफ्लेक्ट करता है, तो वहीं दोस्तों एक छोटी सी मात्रा में वो ग्रीन कलर को भी रिफ्लेक्ट करता है। पर क्योंकि दोस्तों हमारा ब्लड बहुत बड़ी मात्रा में रेड कलर को रिफ्लेक्ट करता है, इसलिए ओवरऑल हमें हमारा ब्लड रेड दिखाई देता है। तो वहीं दोस्तों जब भी किसी भी इंसान को डीप सी में ले जाया जाता है तो पानी के कारण वहां पर ऑलरेडी ग्रीनिश हमें देखने को मिलती है, और इसीलिए दोस्तों गहरे समुद्र में विजिबल लाइट का रेड कलर भी बहुत कम मात्रा में पहुंच पाता है। तो उस सिचुएशन में हमारा ब्लड सिर्फ ग्रीन कलर को ही रिफ्लेक्ट करता है, और यही सबसे बड़ा कारण है दोस्तों जिसकी वजह से किसी भी इंसान के शरीर का खून गहरे समुद्र में हमें रेड नहीं बल्कि ग्रीन दिखाई देता है।
Fact number 17.
मिलिए सोनम वांगचुक से। दोस्तों भारत के सबसे पहले ऐसे इंजीनियर हैं जिन्होंने लद्दाख में इस पूरे देश का सबसे पहला आर्टिफिशियल ग्लेशियर बनाकर तैयार किया है। दरअसल दोस्तों जैसे कि हम सभी जानते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से जो हमारे नेचुरल ग्लेशियर होते हैं वो अलग-अलग टाइमिंग पर और बहुत ही अनयूजुअल तरीके से मेल्ट हो जाते हैं, जिसकी वजह से आसपास के किसानों को खेती करने में काफी ज्यादा परेशानी हो रही थी। और उसी चीज को सॉल्व करते हुए सोनम ने एक बेहद ही अमेजिंग आर्टिफिशियल ग्लेशियर को बनाकर तैयार किया है। दरअसल दोस्तों इन्होंने विंटर सीजन में इस तरीके के आर्टिफिशियल ग्लेशियर को बनाया था जो कि गर्मी आने पर नेचुरल तरीके और टाइम पर मेल्ट हो जाता है, और इस ग्लेशियर से निकलने वाले पानी का यूज आसपास के किसान अपनी खेती के लिए करते हैं। और आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि इनके इस अमेजिंग आइडियाज के लिए इनको बहुत सारे अवार्ड्स और मेडल से भी सम्मानित किया गया है।
Fact number 16.
आपने पेपर को प्रिंट होते हुए देखा होगा, बड़े-बड़े एडवर्टाइजमेंट होर्डिंग्स को भी प्रिंट होते हुए देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी भी सड़क यानी कि रोड को प्रिंट होते हुए देखा है? दोस्तों अभी आपकी स्क्रीन पर आपको जो मशीन दिख रही है उसका नाम रोड प्रिंटर है, जिसको कि डच कंपनी GSX के द्वारा बनाकर तैयार किया गया है। अमेजिंग बात यह दोस्तों कि आप इस मशीन में 20 अलग-अलग तरीके से ब्रिक्स के पैटर्न को लोड कर सकते हैं और ये मशीन कुछ इस तरीके से चंद ही मिनटों में रोड के ऊपर ब्रिक्स को प्रिंट कर कर बिछा देती है। वर्तमान कैपेसिटी की बात की जाए दोस्तों तो कंपनी का दावा है कि इस तरीके की रोड प्रिंटिंग मशीन एक दिन के अंदर 500 स्क्वायर मीटर की रोड को कुछ इस तरीके से प्रिंट कर सकती है।
Fact number 15,
हम सभी के साथ कभी ना कभी ऐसा होता है कि जब भी हम बरसात में घर से बाहर निकलते हैं तो हमारे शूज और सॉक्स भीग जाते हैं और यकीन मानिए गीले सॉक्स बहुत ज्यादा इरिटेट भी करते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि आपकी ये प्रॉब्लम बहुत ही जल्द सॉल्व होने वाली है? दरअसल दोस्तों वैज्ञानिकों ने एक ऐसे सॉक्स बनाए हैं जो ना ही पसीने से और ना ही बरसात किसी भी सिचुएशन में कभी भी गीले हो ही नहीं सकते। दरअसल दोस्तों इन अमेजिंग सॉक्स को बेहद ही एडवांस फैब्रिक का यूज करते हुए बनाया गया है, जहां पर दोस्तों इनकी भारी लेयर को पॉलिस्टर, बीच की लेयर को वाटरप्रूफ और सबसे अंदर की लेयर को बैम्बू फाइबर से बनाया गया है। और यही सबसे बड़ा कारण है दोस्तों कि दुनिया के सबसे पहले ऐसे सॉक्स हैं जिनके ऊपर आप कितना ही पानी क्यों ना डाल लीजिए, ये कभी भी गीले हो ही नहीं सकते।
Fact number 14,
दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं कि वेदर चेंज होने की वजह से अक्सर हमें फ्लू हो जाता है और फ्लू जब बढ़ जाता है तो उसको कंट्रोल करने के लिए हमें इंजेक्शन भी लगाना पड़ता है। लेकिन इस दुनिया में बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको इंजेक्शन से बहुत डर लगता है। लेकिन क्या आपको पता है कि इस एडवांस दुनिया में पेन फ्री फ्लू वैक्सीनेशन भी अवेलेबल है। दरअसल दोस्तों ये इस तरीके का एक बेहद ही छोटा पैच होता है जिसमें इस तरीके के छोटे छोटे हेड्स भी बने हुए होते हैं। जैसे ही इस पैच को स्किन के ऊपर रखकर कुछ इस तरीके से दबाया जाता है, यह स्मॉल हेड्स स्किन के अंदर जाते ही डिसॉल्व हो जाते हैं, जिसकी वजह से मेडिसिन स्किन में बिना किसी पेन के इंजेक्ट हो जाती है। दरअसल दोस्तों इन पैचेस को जॉर्जिया में बनाकर तैयार किया गया है, जहां पर उन्होंने बेहद ही शानदार प्रदर्शन भी किया है। तो आप ये कह सकते हैं कि इन फ्यूचर ये स्मार्ट पैचेस हमारे ऑर्डिनरी इंजेक्शंस को रिप्लेस जरूर कर देंगे।
Fact number 13,
दोस्तों इस सीरीज में मैंने आपको बेहद ही अमेजिंग आर्टिस्ट दिखाए हैं जो अपनी आर्ट को कुछ अलग ही अंदाज में बनाते हैं और उसी की तर्ज पर दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसा आर्टिस्ट दिखाने वाला हूं जो अपनी आर्ट को किसी पेंट या ब्रश से नहीं बल्कि इस तरीके से क्रेडिट कार्ड को दीवार पर चिपकाकर बनाते हैं। और आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि दुनिया के सबसे पहले ऐसे आर्टिस्ट हैं जो इतनी खूबसूरत आर्ट को सिर्फ और सिर्फ क्रेडिट कार्ड को वॉल पर चिपकाकर ही बना देते हैं।
Fact number 12,
क्या आपको पता है कि थाईलैंड में हर साल लोपबुरी नाम का एक बेहद ही अमेजिंग मंकी फेस्टिवल भी सेलिब्रेट किया जाता है, जहां पर दोस्तों लोकल सिटीजन कुछ इस तरीके से मंकी की ड्रेस पहनकर परेड और डांस करते हैं। साथ ही साथ दोस्तों यहां पर स्पेशली मंकीज के लिए इस तरीके का बुफेट भी लगाया जाता है, जहां पर मंकीज बेरोक टोक आकर आराम से खाने का मजा ले सकते हैं। और आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि इस फेस्टिवल को पूरी दुनिया के सबसे ज्यादा अजीबोगरीब फेस्टिवल्स में से भी एक फेस्टिवल माना जाता है।
Fact number 11,
क्या आपको पता है कि इस पृथ्वी पर मानव इतिहास की अब तक की सबसे तेज आवाज कब और किसकी गूंजी थी? क्रेकाटोआ वॉल्केनो। जी हां दोस्तों, साल 1883 में इस वॉल्केनो से निकली आवाज इतनी ज्यादा तेज थी कि इस आवाज ने पूरी ही पृथ्वी के चार चक्कर लगाए थे, यानी कि इस आवाज को पृथ्वी के हर हिस्से में चार बार सुना गया था। आप इसकी आवाज का अंदाजा सिर्फ इसी चीज से लगा सकते हैं दोस्तों कि उस समय पर इस वॉल्केनो से पैंसठ किलोमीटर की दूरी पर स्थित अधिकतर लोगों के कानों के पर्दे भी फट गए थे। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इस आवाज को 3110 किलोमीटर दूर स्थित पर्थ और वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया तक में इतना तेज सुना गया था कि लोगों को यह लगा कि मानो पृथ्वी ही फट रही हो। और आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि आज तक भी कोई भी साइंटिस्ट इस आवाज की एग्जैक्ट फ्रीक्वेंसी को मेजर नहीं कर पाया है।
Fact number 10.
क्या आपको पता है कि इस दुनिया में बहुत बड़ी तादाद में ऐसे बच्चे भी हैं जिनके पैर की मसल्स पूरी तरीके से डेवलप ना होने के कारण वो कभी भी चल नहीं पाते। एक और बात जो सबसे ज्यादा दर्द देती है दोस्तों वो ये है कि इस चीज की अभी तक पूरी दुनिया में कोई भी मेडिसिन अवेलेबल नहीं है। लेकिन क्या आपको पता है कि अभी हाल ही में डॉक्टर्स एंड इंजीनियर्स की टीम ने यूएसए में एक ऐसा अमेजिंग स्टेप मोबिलिटी वॉकर बनाकर तैयार किया है जिसमें बच्चे को इस तरीके से खड़ा करके मशीन्स के द्वारा चलाया जाता है। दरअसल दोस्तों इसमें दो मोटर्स और दो हाइड्रोलिक्स के साथ साथ पंद्रह ऐसे सेंसर्स लगाए गए हैं जो हर वक्त बच्चे के पैरों की गतिविधियों को मॉनिटर करके उसमें ब्लड फ्लो और मसल्स टेंशन को सही रेशियो में मेंटेन करते हैं। डॉक्टर्स का यह मानना है दोस्तों कि अगर किसी भी बच्चे को साठ दिनों तक कुछ देर तक इस वॉकर्स में डेली चलाया जाएगा तो बहुत बड़े चांसेस हैं कि उसके पैरों की मसल सही तरीके से डेवलप कर जाएं और वो अपनी बाकी जिंदगी में नेचुरल तरीके से चल सके।
Fact number 9.
क्या आपको पता है कि इस दुनिया में हर दिन ऐसे बहुत से केसेस भी आते हैं जिसमें स्विमिंग करते हुए किसी भी तकलीफ या प्रॉपर स्विमिंग स्किल्स ना होने की वजह से अक्सर लोग डूब जाते हैं। लेकिन क्या आपको पता है किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हुए किंगली नाम की कंपनी ने एक बेहद ही अमेजिंग लाइफ सेविंग ब्रेसलेट को बनाकर तैयार किया गया है, जिसको इस तरीके से रिस्ट पर पहना जाता है और इमरजेंसी सिचुएशन में पैनिक होते ही इसमें दिए इमरजेंसी बटन को आप दबा सकते हैं, जिससे इसमें इंस्टॉल किया गया एयरबैग तुरंत ही कुछ इस तरीके से बाहर निकल जाता है जो आपको पानी के ऊपर सतह तक ले जाता है। तो ये डिवाइस अपने आप में लाइफ सेविंग जरूर है।
Fact number 8.
क्या आपको पता है कि किसी भी चींटी के अंदर इतना दिमाग नहीं होता है कि वो ये भांप सके कि उसकी साथी चींटी की मृत्यु हो चुकी है, लेकिन बावजूद इसके भी सभी चींटियां किसी भी चींटी के मरते ही उसको दफनाने के प्रोसेस में कैसे जुट जाती हैं। दरअसल दोस्तों एक रिसर्च में यह बात बिल्कुल क्लियर हो चुकी है कि किसी भी चींटी के मरते ही उसके शरीर से एक केमिकल रिलीज होता है जो बेसिकली कुछ स्पेसिफिक फैटी एसिड से बना हुआ होता है। जैसे ही अन्य चींटियों को उस केमिकल की गंध आती है वह समझ जाती है कि उनकी साथी चींटी की मृत्यु हो चुकी है और चींटी अपनी कॉलोनी को इंफेक्शन से बचाने के लिए तुरंत ही उसको दफनाने के प्रोसेस में जुट जाती हैं। लेकिन ट्विस्ट ये दोस्तों कि इस दफनाने की प्रोसेस में अगर वो केमिकल किसी जिंदा चींटी के ऊपर लग जाता है तो बाकी चींटियों को यह लगता है कि वो चींटी भी मर गई है और इस सिचुएशन में वो जिंदा चींटी को ही दफना देते हैं। क्या चींटियों की इस विशेषता को आप पहले से ही जानते थे? कमेंट करके जरूर बताइएगा।
Fact number 7.
दोस्तों आपने अक्सर मूवीज में या फिर हकीकत में बड़े-बड़े आइसबर्ग्स तो जरूर देखे होंगे। जी हां दोस्तों, वही आइसबर्ग जिसकी वजह से टाइटैनिक डूब गया था। लेकिन क्या आपने किसी भी आइसबर्ग को ऊपर से नहीं बल्कि पानी के अंदर से देखा है? अब उस इमेज को दिखाने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि किसी भी आइसबर्ग की पानी के अंदर से फोटो क्लिक करना कोई बच्चों का काम नहीं है। लेकिन बावजूद इसके भी अंडर वाटर फोटोग्राफर टोबियास फ्राइडरिच ने बेहद ही बड़े आइसबर्ग की फोटो पानी के अंदर से क्लिक की है। और आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि आइसबर्ग की सभी फोटोज में से यह फोटो अभी तक की सबसे ज्यादा रेयर और अमेजिंग जरूर है।
Fact number 6.
मिली इस दुनिया की सबसे पहली two colour face cat Venus से। और आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि पूरी दुनिया की सबसे पहली ऐसी कैट है जिसका कुछ इस तरीके से बिल्कुल सटीक अंदाज में आधा चेहरा काला जबकि आधा चेहरा इस तरीके का गोल्डन है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि दोस्तों इसकी आईज भी हेट्रोक्रोमिक हैं। दरअसल दोस्तों एक फिनोमेना होता है जिसमें कि बॉडी के जीन्स अलग तरीके से रिएक्ट करते हैं, परिणाम स्वरूप किसी भी एनिमल या फिर ह्यूमन की एक आंख दूसरे कलर की जबकि दूसरी आंख दूसरे कलर की हो जाती है। वीनस के केस में ऐसा परफेक्ट फेस कलर और आई कलर कॉम्बिनेशन बनना करोड़ों में मुश्किल से एक बार ही होता है, तो आप ये कह सकते हैं कि ये कैट अपने आप में रेयर जरूर है।
Fact number 5.
दोस्तों जब भी हम इमोशनल होते हैं हम अक्सर रो जाते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि रोना हमारे आंखों के लिए बेहद ही फायदेमंद और जरूरी होता है। सुनने में अजीब जरूर है लेकिन ये सच है। दरअसल दोस्तों जब हम रोते हैं तो हमारी आंखों से सिर्फ पानी ही नहीं बल्कि उसके साथ उसमें लाइसोजन नाम का पदार्थ भी निकलता है। और आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि ये लाइसोजन हमारी आंख में मौजूद 95% बैक्टीरिया को खत्म कर देता है। आईज स्पेशलिस्ट का ऐसा मानना है दोस्तों कि अगर आप सिर्फ 3 से 4 मिनट तक रोते हैं तो आगामी 3 से 4 दिनों तक हमारी आंखों में बैक्टीरिया का परसेंटेज भी काफी कम होता है। तो आप ये कह सकते हैं कि रोना हमारी आंखों के लिए बेहद फायदेमंद जरूर है।
Fact number 4.
दोस्तों पिछली Video में मैंने आपको यूएसए के हॉस्पिटल्स में यूज होने वाले अमेजिंग वेन ट्रैकर को दिखाया था और उसी की तर्ज पर दोस्तों क्या आपको पता है कि यूएसए के हॉस्पिटल्स में क्लोरियस नाम का एक बेहद ही अमेजिंग वायरलेस अल्ट्रासाउंड स्कैनर भी यूज किया जाता है, जिसको दोस्तों आप अपने फोन से ब्लूटूथ के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद जैसे इस डिवाइस को आप अपने स्टमक के ऊपर मूव करते हैं, आपके मोबाइल स्क्रीन में या आपके पेट के अंदर का अल्ट्रासाउंड कुछ इस तरीके से बेहद ही फास्ट दिखा देता है। अमेजिंग बात यह दोस्तों कि इसका वेट इतना कम है कि कोई भी मेडिकल स्टाफ इमरजेंसी केसेस में इसको बेहद ही आसानी से कैरी भी कर सकता है और यही कारण है जिसकी वजह से दोस्तों इसको मेडिकल लाइन में किसी चमत्कार से कम नहीं माना जाता।
Fact number 3.
दोस्तों आपने कहावत तो जरूर सुनी होगी कि एक म्यान में दो तलवारें नहीं रह सकती हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि ये चीज रानी मधुमक्खियों पर भी अप्लाई होती है। और उसी की तर्ज पर क्या आप जानते हैं कि कभी भी एक छत्ते में दो रानी मधुमक्खियां नहीं रह सकती। दरअसल दोस्तों एक सर्वे में यह पाया गया है कि दो रानी मधुमक्खियां आपस में मिलती हैं तो वो दोस्ती करने की बजाय एक दूसरे पर हमला करना पसंद करती हैं और यह तब तक जारी रहता है जब तक उन दोनों में से किसी एक की मृत्यु नहीं हो जाती। और आप भी जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि इस रिसर्च में यह आगे बताया गया कि एक मधुमक्खी दूसरी मधुमक्खी को भी ठीक वैसे ही डंक मारती है जैसे कि वो इंसानों को मारती हैं, और उस डंक से दूसरी मधुमक्खी को भी ठीक वैसे ही जलन और दर्द होता है जैसे कि हम इंसानों को होता है। तो ये fact अपने आप में अमेजिंग जरूर है।
Fact number 2.
दोस्तों ये वाला fact करंट अफेयर की तर्ज पर है। क्या आपको पता है कि भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी इस पूरी दुनिया के सबसे पहले ऐसे ग्लोबल नेता बन गए हैं जिनको व्हाइट हाउस के ट्विटर हैंडल के द्वारा फॉलो किया जाता है, और यह हर भारतीय के लिए गर्व की बात जरूर है।
Fact number 1.
पहाड़ों पर इतनी बर्फ कौन लाया? दरअसल दोस्तों बहुत ही कम लोगों को यह मालूम होगा, लेकिन हर एक पहाड़ अपने आसपास के वेदर को खुद ही क्रिएट करता है। National weather service expert Joey Rennie ये बताते हैं कि किसी भी पहाड़ पर स्नोफॉल या बर्फ इकट्ठा होने के लिए तीन चीजें होना बेहद ही जरूरी है। पहला, उस पहाड़ को हवा को ऊपर की तरफ मोड़ने वाला स्ट्रक्चर होना। दूसरा, पहाड़ की ऊपरी एटमॉस्फेयर में पर्याप्त मात्रा में मॉइस्चर का होना। और तीसरा, टेम्परेचर चेंज होने की वजह से उस मॉइस्चर का स्नो में कन्वर्ट होना। दरअसल दोस्तों जैसे ही कोई भी हवा पहाड़ के निचले तल पर स्ट्राइक करती है, पहाड़ का स्ट्रक्चर ठीक होने की वजह से वो हवा पहाड़ के ऊपरी हिस्से की तरफ लिफ्ट हो जाती है। जैसे ही हवा एटमॉस्फेयर में ऊपर की तरफ उठती है, ये ठंडी होने लगती है और जब ये ठंडी हवा पहाड़ के ऊपर एटमॉस्फेयर में मौजूद मॉइस्चर से टकराती है तो ये ठंडी हवा मॉइस्चर को स्नो में कन्वर्ट कर देती है और उसके बाद स्नो कुछ इस तरीके से पहाड़ के ऊपर गिरने लगती है। और यही सबसे बड़ा कारण है दोस्तों कि आपने अक्सर ये नोटिस भी किया होगा कि बहुत से ऐसे भी पहाड़ होते हैं जिनके आसपास के पहाड़ों पर तो बहुत ज्यादा स्नोफॉल होता है, लेकिन उन पर बहुत कम या ना के बराबर होता है। रीजन यही होता है दोस्तों कि उन पहाड़ों का स्ट्रक्चर ठीक नहीं होता। तो फाइनली अब आपके पास इस साइंटिफिक आंसर है कि वास्तव में पहाड़ों पर इतनी बर्फ कौन लाया। I hope दोस्तों आज की Video आपको नॉलेजेबल लगी होगी। अगर आपको ये Video पसंद आई तो इस Video को लाइक कीजिएगा। किसी ने खूब ही कहा कि प्यार ज्ञान जितना ज्यादा बांटा जाए उतना ही कम है, तो इस Video को दिल खोलकर शेयर जरूर कीजिएगा। इतने सारे फैक्टों में से कौन सा ऐसा fact है जो आपको सबसे ज्यादा अमेजिंग लगा हो कमेंट करके जरूर बताइएगा। पिछली Video पर प्यारे प्यारे कमेंट करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। एक और फ्रेश कमाल Video में आप सभी से दोबारा मुलाकात होगी दोस्तों। Jai Hind.